गाइस मैं हूँ सोनू दोस्तों। भारतीय वायुसेना में बहुत सारी वैकेंसी आई है दोस्तों। दोस्तों ये वैकेंसी दोस्तों आपको आपको दिए गए टाइम पे आपको फॉर्म भरनी है, तभी आपकी फॉर्म सिलेक्ट हो जाएगी। ये ऑनलाइन फॉर्म भरनी है दोस्तों। दोस्तों दोस्तों यहाँ एक क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों, ये आपको है ना दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, सिलेक्शन मेरिट बेस पे होगा और आपको किसी दूसरे के दूसरा क्या बोलता है वो सब पे ध्यान नहीं देना है दोस्तों। ये सब शॉर्ट लिस्टेड और मेरिट बेस पे आपको मेरिट निकालेंगे ये लोग, बस ये क्वेश्चन में दिया हुआ है दोस्तों। इसके बाद है ना आपको है ना दोस्तों, आपको टाइम पे आपको फॉर्म भरनी है, ऑनलाइन फॉर्म भरनी है आपको दोस्तों। दोस्तों आपको है ना यहाँ पे Indian airforce को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरनी है, मेल और फीमेल दोनों को दोस्तों। ये सिलेक्शन आपको 20 मई से चालू हो जाएगा दोस्तों, सिलेक्शन टेस्ट। और दोस्तों ये Indian airforce agniveer वायु का है दोस्तों। सब यहाँ पे आपको ये रिक्रूटमेंट पीडीएफ मिल जाएगी। और आपको दोस्तों ये एग्जामिनेशन वैलिड आपको दो दो 2023 से इनटेक हो जाएगा दोस्तों। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको है ना ये 17 मार्च से चालू हो जाएगा और क्लोज यहाँ पे 31 मार्च को बता रहा है। ओनली ऑनलाइन फॉर्म भरना है दोस्तों। ये एक्सटेंशन होगा वो सब यहाँ पे ये सब मेंशन किया हुआ है, ये अपॉर्चुनिटी नो एक्सटेंशन लिखा हुआ है यहाँ पे दोस्तों। यहाँ पे देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में दोस्तों डेट ऑफ बर्थ आपका क्या है, इतने से इतने तारीख तक तो इंक्लूसिव है, इनके बीच में होना ज़रूरी है दोस्तों। आपको बाकी जो एज रिलैक्सेशन मिलेगी वो आपके हिसाब से मिलेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से। मार्शल स्टेटस मैरिड और अनमैरिड और प्रेगनेंसी का फीमेल का यहाँ पे भी मेंशन किया हुआ है, ये देख लीजिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में दोस्तों यहाँ पे साइंस सब्जेक्ट का यहाँ और है, इनमें से दो में से कोई भी रहेगा तो चलेगा, आप देख लीजिए। इक्विवेलेंट भी है, इंटरमीडिएट इक्विवेलेंट और बाकी फिजिक्स, मैथ्स, फिजिक्स, इंग्लिश है, ये देख लीजिए दोस्तों। ये भी आप ये और या फिर ये फर्स्ट ए वाले का दोनों मैंडेटरी ए बी, इनमें से और में से कोई भी रहेगा तो चलेगा, बी में से भी और में रहेगा तो वो भी चलेगा दोस्तों। इसके बाद है ना दोस्तों, इसके बाद ये science note one, note two, note three देख लीजिए क्या क्या मांगा हुआ है, कितना परसेंटेज मांगा है आपके टेन जो भी सर्टिफिकेट है आपके हिसाब से दोस्तों। इसके बाद मेड, मेड, मैंडेटरी मेडिकल देखिए ये दोस्तों, इसमें आपको ये ये डिस्क्वालीफाई कर देंगे कभी भी, क्योंकि जब आपका चेस्ट देखिए मेल का दिया हुआ है 152.5, फीमेल का दिया हुआ है 152.152 सेंटीमीटर दोस्तों। इसके बाद है ना हाइट भी दिया हुआ है ये उत्तराखंड है, बाकी लक्षद्वीप का है, यहाँ रिलैक्सेशन दिया हुआ है, वो देख लीजिए। वेट आपके हाइट और एज के हिसाब से प्रोपोर्शनलिटी है, वो आपके हिसाब से वो लोग चेकआउट करेंगे। दोस्तों चेस्ट मेल फीमेल का देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए। दोस्तों इसके बाद हियरिंग देखेंगे वो लोग, छः मीटर से दो छः मीटर सेपरेट होकर देखेंगे। डेंटल आपका चेकआउट करेंगे। विजुअल स्टैंडर्ड्स क्या है आपका दोस्तों, विजुअल में दोस्तों सिक्स बाई ट्वेल्व है और मिनिमम लिमिट रिफ्लेक्टिव एरर का बाकी ये लोग चेकआउट करेंगे। कलर विजन देख लीजिए दोस्तों। दोस्तों इसके बाद है ना मेकिंग पैटर्न ऑनलाइन टेस्ट आपका यहाँ पे है, एवरी करेक्ट आंसर है यहाँ पे एक मार्क मिलेगी। और दोस्तों जी अटेम्प्ट जीरो अटेम्प्ट का एक मार्क्स भी नहीं मिलेगा और zero point two five negative marking है, ये आप ध्यान रखिएगा। हर क्वेश्चन पे आपको zero point two five negative marking मिलेगी यहाँ पे। और दोस्तों सिलेक्शन सब शॉर्ट लिस्ट बेस्ड होगा दोस्तों, यहाँ मेंशन किया हुआ है एयरफोर्स का। और दोस्तों ये phase phase one phase two कैसे कैसे फेज़ वन फेज़ टू है ये सब मेंशन किया है, नॉर्मलाइज क्या है, कट ऑफ क्या है, ये सब यहाँ पे मिल जाएगा आगे बाद में। कैंडिडेट्स आपको दोस्तों individually subject other than science with normalise marks, phase one phase two ये सब एग्जामिनेशन कंडक्ट कराएंगे, ऑनलाइन टेस्ट होगा, वो सब देख लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे क्या क्या चीज़ अलाउड है, क्या क्या चीज़ नहीं अलाउड है, यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, आप ये देख लीजिए। इसके बाद में दोस्तों है ना ये सेल्फ अटेस्टेड ये सब सब डॉक्यूमेंट जो जो मांगी हुई वो सब लेके जाइएगा जो जो है। इसके बाद है ना दोस्तों अचीवमेंट क्या है आपका वो, और एलिजिबिलिटी जो है आपने ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन ये सब लिखा हुआ है दोस्तों, आप ये सब देख लीजिए, सब कुछ आपके पास होना ज़रूरी है। इसके बाद है ना फिज़िकल फिटनेस, आपको दोस्तों टेन पुशअप लगानी है एक मिनट में, और दोस्तों दस मिनट का रहेगा, और उसके बाद दस सीटअप लगानी है एक मिनट में, ट्वेंटी स्क्वाट्स लगानी है एक मिनट में दोस्तों। इसके बाद है ना फीमेल कैंडिडेट का है टेन सीटअप है, फिफ्टीन स्क्वाट है, और ten situp one minute thirty second दिया हुआ है टेन मिनट के लिए, फिफ्टीन स्क्वाट वन मिनट के लिए। तो दोस्तों ये टू मिनट का ब्रेकडाउन रहेगा दोस्तों। इसके बाद है ना ये स्पोर्ट्स शूज़ ये सब आपको यहाँ आपको अपने हिसाब से लेके जाने के लिए बोला गया है। आ, वो लोग आप लोगों को नहीं प्रोवाइड करेंगे, ऐसा कुछ वो नहीं लिखा है। आपको आप जिम्मेदार हो, आपको वहाँ पे लेके जाना है क्या क्या चीज़। यहाँ पे फिटनेस के लिए दोस्तों ये सब देख लीजिए, और बाकी सब टेस्ट वेस्ट लेंगे। मेडिकल में देखिए दोस्तों ये सब चेकआउट होगा आपके पास, ये सब वो लोग बाद में वो लोग मेडिकल होगा, फिजिक रिटर्न फिजिकल होने के बाद मेडिकल में ये सब चेकआउट करेंगे।
दोस्तों ये जेंडर फीमेल कैंडिडेट का है और वो भी आपका अपोजिट जेंडर लिखा हुआ है, अनफिट, वो लोग अनफिट रिजेक्ट करेंगे, अनफिट बोल के दोस्तों। और प्रेगनेंसी फीमेल को भी रिजेक्ट करेंगे, डिस्क्वालीफाइड करेंगे। बाकी आपको यहाँ पे पोर्टल दिया हुआ है, इस पर देख लीजिएगा। कंजप्शन ये सब तो जीरो टॉलरेंस है। ये सब टैट बॉडी टैटू भी दोस्तों परमानेंट वाला नहीं चलेगा, आप टैटू नहीं लगाइए बॉडी पे तो सही रहेगा। बाकी सब कैसे कैसे क्या दिया है क्राइटेरिया आप देख लीजिएगा यहाँ पे। और दोस्तों agniveer का टर्म एंड कंडीशन देख लीजिए, एक बार रीड कर लीजिएगा कि यहाँ पे सब सर्विस ये लोग प्रोवाइड करेंगे। ये एम्प्लॉयबिलिटी आपकी दोस्तों यहाँ पे कैसे कहाँ पे एयरफोर्स में ज्वाइनिंग कराएंगे, एनरोलमेंट करेंगे कौन से कौन से डिपार्टमेंट में। और दोस्तों आपकी सर्विस क्या रहेगी, ट्रेनिंग, ट्रेनिंग दिया जाएगा, लीव कितना मिलेगा, थर्टी डेज़ मिलेगा एक साल का, और आपको सिक्स लीव भी, सिक लीव भी मिलेगा मेडिकल बेस पे, आपको मेडिकल फैसिलिटी भी मिलेगी, अलाउंसेस दिया हुआ है यहाँ पे दोस्तों, और टर्म बेनिफिट सेवा निधि पैकेज भी दिया हुआ है आपको यहाँ पे दोस्तों। सैलरी देख लीजिए, यहाँ पे first year, second year, third year, fourth year का पूरा सैलरी दिया हुआ है दोस्तों। इन हैंड क्या है मिलेगी। और दोस्तों आपको कंट्रीब्यूशन agniveer फंड में आपका कितना जा रहा है, और contribution corporation corpus fund by G O L में कितना जा रहा है, ये सब सब दोस्तों आपका जो डिडक्शन हो रहा है आपके लिए ही डिडक्शन हो रहा है, वो बाद में वो लोग अपने हिसाब से प्रोवाइड कराएंगे। बाद में दोस्तों यहाँ पे मंथली सैलरी ये देख लीजिए five point two zero two lakh, five point zero two lakh है दोस्तों। इसके बाद आफ्टर फोर ईयर टेन lakh, ten point zero four lakh रुपये सेवा निधि पैकेज दिया हुआ है दोस्तों। इसके बाद ये आपको not entitled to the ex serviceman status, आपको है फोर इयर्स का डिस्चार्ज करने के बाद एक्स सर्विसमैन का दोस्तों एक्स सर्विसमैन में एलिजिबल नहीं रहोगे, ये लिखा हुआ है। बाकी तो दोस्तों सीक्वेंस ऑफ एग्जामिनेशन, ये तो मोबाइल वोबाइल गैजेट वैजेट लेके यहाँ पे नहीं लेके जाना है। और दोस्तों, दोस्तों ये आपको है ना नीचे है ना ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरनी है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फेज़ वन जो भी है ये सब ऑनलाइन है, आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आपको ऑनलाइन है दोस्तों, जाके जैसे जैसा स्टेप दिया उस हिसाब से फॉर्म भर के आपको ऑनलाइन फॉर्म भर देना दिए गए टाइम पे, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगी। दोस्तों आपको है ना आ, मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन और ऑनलाइन लिंक, आप वहां से जाके आप फॉर्म भर दीजिएगा, आपका फॉर्म भरा जाएगा। दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि दिए गए टाइम पे जाके आपको दिए गए समय पे ये फॉर्म भरनी है, तभी आप वहाँ पे दोस्तों आपकी एग्जामिनेशन होगी और आपकी सिलेक्शन होगी। दोस्तों इसका बाकी ऑल इंडिया और बाकी सब एग्जामिनेशन का दोस्तों मैं ही अपडेट देता हूँ आपको, जो भी physical test, written test, interview test, सभी जो भी आपको डाउट रहे, क्वेरी रहे, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दीजिएगा। और दोस्तों आपको जो भी अपडेट, आपको लेटेस्ट अपडेट मेरे चैनल से बने रहिए, आपको सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिल जाएगी, कौन से कौन से भर्ती कहाँ कहाँ होने वाली है। दोस्तों थैंक यू.